यार देख लो फटाफट, अभी लाइव क्या आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? हेलो देर, मुझे थोड़ा वक्त लगता है यहाँ पे देखने में। ओके आ गया भाई, भाई दिख रहा है वो क्या मैं? Am I audible and visible guys and girls? Good evening guys and girls, am I audible and visible? If I'm audible and visible, make some noise guys and girls. Am I live? ओहो भाई साहब, मैं जल्दी से देख लूं कौन कौन लोग मुझे लाइव नजर आ रहे हैं। I can see OP gaming, Prapti, Siddhi, Deepika, Aanchal, Rishabh, Saita, Milan, Kushal and Vishal, Shivam, Zubair, फिर दिया, विवेक, सैयद सुफिया एंड then सत्यम, रिया, उदीपन। कैसे हो सब लोग? डॉली, अंशु कैसे हो? हिमांशु, वंदना, गुल्लू पंडित, क्या भाई क्या हाल है सभी लोगों का? All well, thank you thank you. अब पहले ही आग दे दी है, मतलब मेरे मांगने से पहले ही आग मिल गई है, क्या बात है। नोबिता, पलक, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, श्रुति, प्राप्ति, यस ये हुई ना बात। अरे यही आग की अपन बात कर रहा है, ये आग जब तक जिंदा है तब तक तुम्हारा दोस्त ये Adarsh Joshi इसी तरह पढ़ाते रहेगा। और thank you very much for that awesome amazing teachers day celebration. भाई मजा आ गया, मतलब माँ कसम ऐसा लग रहा था कि I am in the top of the world. भाई साहब इतना बढ़िया सेलिब्रेशन और इतना धांसू मजा मेरे को इसके पहले कभी नहीं आया। तो thank you very much each and every one of you for joining and you know making that celebration grand. And जितने भी आपने वीडियोस और जो फनी, और मुझे अब पता चला मैं कितना फनी पढ़ाता हूँ, तो thank you very much for showing me that कितना इंटरेस्टिंग ये क्लासेस हो जाते हैं। So lots of love, God bless you each and every one of you, thank you. So guys जिन्होंने मिस किया अब वो क्या करें, अब क्या करें बेटा, आपने मिस कर दिया। लेकिन जो लोग थे उनके मैं तहे दिल से thanks कहना चाहता हूँ, because मजा आ गया भाई। ओके, चलिए मिस कर दिया है तो कोई बात नहीं, मैं कुछ ना कुछ उसके लिए जुगाड़ कर दूंगा, आ, है ना, वो मैं कर दूंगा कुछ ना कुछ जुगाड़, बट प्लीज नेक्स्ट टाइम से मिस मत करिए। दोस्तों मेरा नॉर्मल क्लास टाइमिंग है 10 AM in the morning on Unacademy learning app for contract act, 5:15 PM in the evening on Unacademy CA Foundation YouTube channel for companies act. दोस्तों कंपनीज एक्ट में आज हम बहुत आगे बढ़ने वाले, एक जबरदस्त कंसेप्ट स्टार्ट करने वाले, that is memorandum of association. अरे सर बचपन से जब से कंपनीज एक्ट चालू किया ना, हर दिन सर दिमाग में जा रहा है subscriber to the memorandum, written in the memorandum, MOA AOA. अरे सर ये मेमोरेंडम है क्या, ये आज तक किसी ने नहीं पढ़ा है।
बस बोलते गए, बोलते गए, बोलते गए, बोलते गए, लेकिन क्या है कभी दिखाया नहीं। आज आपका दोस्त और सी Adarsh Joshi मैं आपको दिखाने वाला हूं मेमोरेंडम एक रियल कंपनी का भी और आपके चॉइस की कंपनी का मेमोरेंडम दिखाऊंगा। सबसे पहले मेरा introduction, I am chartered accountant by profession and professor by passion. Guys, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो please do join the Telegram channel. अगर आप आइकॉनिक लेते हो तो आपको personalise guidance, study planner, test analysis, expert guidance और स्टडी मटेरियल मिलेगा along with plus benefit. Plus में आपके बेनिफिट होते हैं live class, weekly test, structure course and unlimited access. तो आपके पास ऑप्शन है, आप प्लस लेना चाहते हो या ओवरऑल आइकॉनिक लेना चाहते हो। अगर आप प्लस लेना चाहते हो आपके पास ऑप्शन होता है 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ और सारे ही ऑप्शंस में सी आदर्श आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट दे देता है। अगर आप आइकॉनिक में जाते हो ऑन the other hand, तो आइकॉनिक में आपके पास ऑप्शन होता है 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ और यहां पर भी CA Adarsh will give you maximum possible discount. दोस्तों, हम लोग मिशन सक्सेस बैच में बहुत आगे बढ़ चुके हैं और अभी मैं एक नया Session स्टार्ट करने वाला एक नए टॉपिक के साथ, तो please don't forget to join me. अब हम जब आएंगे तो इंट्रोडक्शन ऑफ बेसिक राइटिंग से हम लोग स्टार्ट करेंगे नाइन्थ ऑफ सितंबर। उससे पहले अभी भी आप हमें ज्वाइन करके इतने सारे चैप्टर्स हमारे साथ लाइव पढ़ सकते हो। So don't forget to join me live. Now let's move on to the memorandum of association. भाई लोग रेडी है सब लोग? बहुत सुना है ना मेमोरेंडम के बारे में, आज देख भी लो कि ये मेमोरेंडम क्या होता है और इसको इतना इज्जत क्यों दिया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों Memorandum of Association में पांच क्लॉजेस होते हैं। There are five things that you need to understand with respect to memorandum of association. एक एक करके मैं आपको पहले एक्सप्लेन करता हूं और फिर हम लोग रीडिंग करेंगे और फिर उसका इंपॉर्टेंस जान लेंगे। लेट मी जस्ट क्विकली, ये देखो मेमोरेंडम हर जगह एमओए एमओए लिखा रहता है, बट ये है क्या, ये आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So let's start, get ready guys. So this we are going to start with memorandum, memorandum of association. Sir, what is memorandum of association? Sir, it is a charter. It is a charter. It is a charter which defines the constitution and the scope of the powers of the company. ये क्या है सर? तो ये एक चार्टर है, ये एक चार्टर है which defines the character and scope of the characteristics and scope of the company. ये कंपनी को कॉन्स्टिट्यूट करता है और उसका स्कोप बताता है। तो कॉन्स्टिट्यूट भी ये करता है, यानी बनाता भी यही है, और आपकी कंपनी का स्कोप भी यही डिफाइन करता है। यानी कि कंपनी के मेमोरेंडम के अंदर आपकी कंपनी के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट और क्रूशियल इंफॉर्मेशन होती है, जैसे कि आपकी कंपनी क्या है, क्यों है, कहां है, किसने बनाया और कितने पैसे में बनाया। ये पांच सबसे खतरनाक चीजें जो बोलते हैं ना, जो क्रक्स, जो बेस होता है कंपनी का, वो एक ही डॉक्यूमेंट में आपको मिल जाता है। और उस एक डॉक्यूमेंट का नाम है, क्या नाम है उस एक डॉक्यूमेंट का? कॉन्स्टिट्यूशन और scope, which is memorandum of association of a company. तो दोस्तों, the memorandum of association of a company is in fact its charter. It defines the constitution and the scope of the power of the company with which it has been established under the act. It is the very foundation on which the whole edifice of the company is built. Now, what are the object of registering a memorandum of association? Sir, basically मैं आपको बताता हूं, सुनो, हेलो, मेरी बात सुन रहे हो ना तुम लोग कि आपस में बतिया रहे हो? ये पता नहीं क्या हो रहा है।
नहीं नहीं चा, चार्टर चार्टर बोले तो chartered accountant नहीं होता बेटा। अरे भाई साहब, ओ हो हो हो, कतई जहर बच्चा है इस क्लास के अंदर, कतई जहर। जहर सुने हो ना, जहर, जहर बच्चा है इस क्लास में। चार्टर का मतलब क्या होता है? अब देखो अलग अलग मतलब होता है, लेकिन यहां पर आप जो यूज करेंगे ना वो ये है फर्स्ट वाला। सेकंड मत पढ़ना, सेकंड जो होता है ना वो कब यूज करते हैं आप? फॉर एग्जांपल मैंने बोला चार्टर्ड प्लेन, मैं कहता हूं चार्टर्ड शिप, चार्टर्ड कार, तब आप ये सेकंड वाला पढ़ेंगे। अभी आप ये सेकंड वाला नहीं पढ़ेंगे, अभी आप सिर्फ फर्स्ट वाला पढ़ेंगे। What is the first meaning of the charter? Charter is a written grant by a sovereign or legislative power of a country by which a body such as a city, company or university is found and its rights and uh, privileges are defined. तो यहां पर जो चार्टर की बात मैं कर रहा हूं, ये जो चार्टर की मैं बात कर रहा हूं, ये चार्टर के मतलब होता है क्या कि भाई कंपनी को, कंपनी को एक अथॉरिटी मिल जाती है कि यस you are there, है ना। ये देखो नीचे वर्ब के तरफ लिखा है that grant a charter. The company was chartered in 1864, मतलब उसको ग्रांट मिला था, उसको बनने का मौका मिला, उसको अधिकार मिला, इसका मतलब होता है चार्टर, ठीक है। यस, तो ये मैंने आपको बता दिया और एक प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हो गई। अच्छा है, मैं चैट में देखते रहता हूँ because कुछ तो नए नए आप लोग है ना, नया नया टैलेंट लेकर आते रहते हो, है ना। ओके, फिर आता है सर नेक्स्ट इसमें why why this memorandum is important. Sir before telling you why memorandum is important, कोई भी चीज में अगर मैं आपको डायरेक्ट से फॉर एग्जांपल मैं पानी, मैं अगर डायरेक्टली आपको पानी क्यों इंपॉर्टेंट है ये अगर बताने लग जाऊं तो थोड़ा सा आपको बोर हो सकता है। पहले मैं आपको ये बताता हूं पानी है क्या, मतलब ये मेमोरेंडम है क्या। तो मेमोरेंडम के अंदर बेसिकली कुछ क्लॉजेस होते हैं, ठीक है। मेमोरेंडम के अंदर बेसिकली कुछ क्लॉजेस होते हैं। मैं आज आपको पहले वो क्लॉजेस बता देता हूं जिससे आपको मेमोरेंडम क्या है ये समझ में आ जाएगा, और उसके बाद मैं उसकी तारीफ करता हूं, है ना। पहले उसका इंट्रोडक्शन तो ले लो, फिर उसकी तारीफ सुनना। सबसे पहली चीज जो आपके यहां पर मेमोरेंडम में लिखी होती है वो है नेम क्लॉज। सबसे पहली चीज जो होती है वो है नेम क्लॉज, ठीक है। ये बताता है कि आपकी कंपनी का नाम क्या है। दूसरा जो आता है बेटा, है ना, थोड़ा डिस्टेंस होना चाहिए, ये आता है आपका रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज। ये आता है रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज। ये बताता है कि, ये देखो, ये बता रहा है कि आप कौन हो, ठीक है, आपका नाम क्या है। ये बताता है कि आप कहां हो, मतलब वेयर आर यू सिचुएटेड। और फिर आता है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट क्लॉज।
Most important object clause पे स्टार मार रहा हूं मैं, बिकॉज ये बताता है कि आप क्यों हो, ये बताता है आप क्यों हो। फिर आता है सर लाइबिलिटी क्लॉज, ये आता है लाइबिलिटी क्लॉज, ये बताता है कि what is your liability in case something weird happens to the company. And last but not the least आता है आपका कैपिटल क्लॉज। कैपिटल जो लोग बोल रहे हैं सर एसोसिएशन क्लॉज भी तो इसके अंदर दिख रहा है, वो एसोसिएशन क्लॉज का क्या करे बेटा, it is a part and parcel of capital clause itself. वो बात करता है कि who is associated with the company for how much money. एक छोटा मच्छर आदमी को क्या क्या बना देता है, एकदम छोटा सा चिल्लर मच्छर है और वो मेरे को परेशान कर रहा है, मतलब सोचो हद हो गई, मतलब उसका उसमें दम देखो कितना है, वो मेरे को परेशान करके जिंदगी में रह रहा है, है ना। कोई बात नहीं, उसकी भी गलती नहीं है, मैंने उसके किसी रिलेटिव को मैंने अभी जस्ट टपका है, तो भाई खून का बदला खून है, है ना। <laughs> तो अब मेरे को लगता है वो मेरे को मार के ही दम लेगा। So what is memorandum? So memorandum के अंदर आपके बारे में बेसिक डिटेल्स होते हैं, जैसे कि आपका नाम, आपका ऑफिस, आपका ऑब्जेक्ट, आपका लाइबिलिटी और आपका capital. Now why a company has to be chartered? Sir, a company to get a sanction, आप कोई भी चीज का सैंक्शन ले जाएंगे तो किसी भी चीज का सैंक्शन देने से पहले आपसे कुछ बेसिक सवालात पूछेंगे कि भाई आप कौन हो, आप कहां से आए हो, आप क्या किस क्या करने वाले हो, किस चीज का आप मेरे से अथॉरिटी लेने आए हो। अगर कुछ आप कर, कोई भी काम आप करते करते अगर कोई लॉस हो जाए तो आप कितने हद तक अपना लॉस बियर करने के लिए तैयार हो, और सबसे बेस्ट आप खुद अपना कितना पैसा इस काम में लगाने वाले हो। ये पांच बेसिक क्वेश्चंस कोई भी authority before sanctioning a company पूछेगी और यही पांच क्वेश्चन के आंसर लेके Memorandum of Association आगे आता है। और यही कारण है, यही कारण है कि आप इसको पब्लिक डॉक्यूमेंट कहते हैं under section 399 of the companies act. Under section 399 of the companies act, ये जो है ना बेटा 399 ऑफ द companies act, ये कहता है that the memorandum of association of a company is a public document, यानी कि anyone in the world should be able to see the same. चलो देखते हैं कि सच में होता है या ये सिर्फ अपने को बोलते ना कि एड़ा बना रहे हैं। लेट्स सी वेदर सच में पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है या अपने को एड़ा बनाया जा रहा है। मैं जा रहा हूं बेटा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के वेबसाइट पे, इफ यू डोंट माइंड। चले क्या? नहीं बेटा, मुझे रिलायंस ने पैसा नहीं दिया, ठीक है, मुझे रिलायंस ने कोई पैसा नहीं दिया, वरना बोलोगे सर हमने नोटिस किया है सर, आप जब देखो तब उधर ही आते हो, है ना। तो क्या सीन क्या है, रुको ना यार। हम्म, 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 हम्म।
Memorandum of association and article of association, ये है आपका मेमोरेंडम, ये certificate of registration, and then yes this is memorandum of association of Reliance O2C limited, ठीक है, O2C limited का है। ये देखो सबसे पहले क्या है, क्या है सबसे पहले बताओ, क्या दिख रहा है यहाँ पे? नेम। अच्छा, हमारे इसमें क्या दिख रहा है सर सबसे पहले? ओ नेम, अच्छा अच्छा, रिलायंस O2C लिमिटेड। फिर क्या रजिस्टर्ड ऑफिस, अपने इसमें क्या दिख रहा है बेटा? Next registered office, oh registered office. Then what is the object, अपने इसमें क्या दिख रहा है? ऑब्जेक्ट। अब देखो ऑब्जेक्ट कितना बड़ा डाला है इसने। What was the object behind opening O2C Limited? To purchase or otherwise acquire petroleum, crude oil, natural gas, all kinds of hydrocarbons and minerals. आप चाहे तो इसको पूरा पढ़ सकते हो। ये इतने सारे काम के लिए कंपनी बनाई गई है। आप पढ़ते पढ़ते थक जाना, मैं पढ़ाते पढ़ाते थक जाऊंगा। These are, these are the matters for which the company has been made. Okay, ये सारे काम के लिए आप कंपनी बनाओ। नेक्स्ट सर अगले, अगले पार्ट में जाते हैं, रुको एक बार इसको बताने तो दो क्यों बनी है कंपनी। ओके, फिर देखो क्या दिख रहा है पॉइंट नंबर 4। सर पॉइंट नंबर 4 फिर से वही दिख रहा है सर, क्या? लाइबिलिटी को क्लॉज। और हमारे पास क्या दिख रहा है पॉइंट नंबर 4 सर? लाइबिलिटी क्लॉज। क्या लिखा है? लाइबिलिटी क्या है आपकी? लिमिटेड है, लिमिटेड है to the amount unpaid on the shares, यानी कि this is a company limited by shares. और उसके बाद हमारे पास है कैपिटल क्लॉज, और देखो यहां पर भी है कैपिटल क्लॉज। यानी जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जो भी मैं आपको आज पढ़ा रहा हूं, या आप जिंदगी भर आप इसको यूज करने वाले हो। आप लोग मुझे बताओ कौन से कंपनी का आप मेमोरेंडम देखना चाहते हो। I will show you one more memorandum if you want. किसी और कंपनी का मेमोरेंडम देखना चाहते हो तो आप मुझे बताइए, मैं आपको ढूंढ के बताता हूं बिल्कुल। You want to see memorandum of any other company, just let me know, या मैं आपको सिखा भी देता हूं। आप गूगल पे जाओगे, फॉर एग्जाम्पल टाटा मोटर्स MOA मैंने सर्च किया, ठीक है, तो ये टाटा मोटर्स का तो नहीं दिख रहा, ठीक है। मैं देखता हूं कि क्या हम एनएससी बीएससी से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो ये तो भाई, ये तो ये मैं आपको सीए इंटर में पढ़ाऊंगा। पहले मैं टाटा मोटर्स के वेबसाइट पे चल जाते हैं। टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स के वेबसाइट पे चले गए, वहां पर जाके हमने इन्वेस्टर्स में चले गए। इन्वेस्टर्स में जाके हमको क्या-क्या मिलता है? अरे बेटा ये क्या है? इन्वेस्टर में, इन्वेस्टर के अंदर हमको मिलता है एनुअल रिपोर्ट नहीं चाहिए, रुको रुको, क्या है ना सब कंपनी का अलग अलग रहता है। एनुअल रिपोर्ट वगैरह आ रही है, प्रेस रिलीज आ रहा है, वॉल्यूम, फाइनेंशियल्स ना, एक मिनट इसमें ही देखता हूँ मैं। अभी ये जो अरेंजमेंट हो रहा है उसके बीच में एक्चुअली उसके रिलेटेड भी आप यहाँ पे देख सकते हो। जो अरेंजमेंट अभी आपने न्यूज़ में पढ़ा होगा ना, उसके बारे में भी आप यहाँ पे देख सकते हो। ये अरेंजमेंट इस पर क्लिक करोगे तो आपको पता चलेगा। थोड़ा सा मेरे को घूमते रहना पड़ेगा लग रहा है इसके अंदर। मैं देखता हूँ डायरेक्ट मेमोरेंडम से कुछ आ रहा है क्या। ओके रुको, search search search, disclaimer, scheme, unclaimed investor, share price, stock exchange, debenture, listed, investor resources. Investor resource में क्या क्या आता है? हम्म, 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 ये एनुअल चीजें दे रहा है अपने को। दो मिनट दो बेटा, दो मिनट। टाटा मोटर्स का क्यों नहीं आ रहा है? आना चाहिए। एनएससी बीएससी के साइट से देखना पड़ेगा अगर। हाँ ये आ गया, yes, this is memorandum of association and article of association Tata Motors. लेकिन ये आर्टिकल है, मुझे मेमोरेंडम देखने का है। ये आर्टिकल है, मुझे मेमोरेंडम देखना है। Just give me one second. ये टाटा कम्युनिकेशन है, Tata Motors, just give me one minute. हाँ सिप्ला का नहीं, नहीं सिप्ला का पहले एक एक का तो देखने दो मेरे को। एनएससी में देखता हूँ। मतलब वो क्या है ना, अभी एकदम से सर्च करने पड़ रहा है ना तो उधर प्रॉब्लम आ रहा है, अदरवाइज मिल जाता है जल्दी। टाटा कम्युनिकेशन का नहीं, टाटा मोटर्स का ढूंढ रहा हूँ मैं, क्यों नहीं मिल रहा है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। It should be easily available actually, देखा जाए तो it should be easily available.
हम्म। चलो ठीक है, मेरे को थोड़ा टाइम दो, मैं, मैं ढूंढ के आपको सेंड कर दूंगा। कुछ नहीं, ये जो मिल रहा है ना वो टाटा कम्युनिकेशन, ये जो है ना ये मेरे को टाटा मोटर्स का मिला तो है मेमोरेंडम, बट इसमें ये आर्टिकल्स है, इसमें मेमोरेंडम आगे है क्या देखना पड़ेगा। नहीं ये मेमोरेंडम नहीं, ये आर्टिकल्स है। हाँ ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ओ फाइनली ये रहा memorandum of association of Tata Motors limited. तो यहां पे सबसे पहले देखो आपने क्या देखा, सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, सबसे पहले आ रहा है सर नेम, सबसे पहले क्या आ रहा है नेम, और हमारे बुक में भी क्या है नेम, फिर है रजिस्टर्ड ऑफिस, हमारे बुक में क्या है रजिस्टर्ड ऑफिस, फिर है ऑब्जेक्ट, हमारे बुक में क्या है ऑब्जेक्ट। तो इनका ऑब्जेक्ट है to carry out business of manufacturing, to carry out business of iron, और सारे अपने काम बताए जो काम कर सकते हैं टाटा मोटर्स, जो आपसे परमिशन मांग रहे हैं कि सर हम टाटा मोटर्स ओपन करना चाहते हैं और हम ये सारे काम जो हमने लिस्ट करके देखे ना कितने सारे, ये सब हम करना चाहते हैं, 64 काम हम करना चाहते हैं। मैं आपको ये जो दिखा रहा हूं, मैं आपको टाइम पास नहीं करवा रहा हूं बेटा, शांति से सुनो, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि what is the importance of memorandum. Tata Motors ने ये डॉक्यूमेंट बनाए, ये डॉक्यूमेंट बनाने के बाद उन्होंने क्या कहा, भाई हमारा नाम है टाटा मोटर्स, हम यहाँ यहाँ रजिस्टर्ड ऑफिस हमारा, वो बताया उन्होंने आपको रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ बताया उन्होंने रजिस्टर्ड ऑफिस, उन्होंने कहा हमारा रजिस्टर्ड ऑफिस रहेगा in the state of Maharashtra, okay. फिर उन्होंने बताया कि उनका ऑब्जेक्ट क्या है, और ऑब्जेक्ट चालू हुआ देखो 1 2 3 4, क्यों क्यों टाटा मोटर्स बनी है, तो टोटल 64 काम करने के लिए टाटा मोटर्स बनी है। वो ये 64 काम जब चाहे जैसे चाहे शा-, चालू कर सकते हैं, उसको परमिशन मिल चुकी है। What will be the liability of Tata Motors? यहां पे लिखा liability of each and everyone in the Tata Motors will be limited. What is the capital? Sir, capital of the company is, कर लो भाई गिनो कितने हैं ये बेटा, 400 crores का कैपिटल है, 400 crores का, 40 crore shares of rupees 10 each, ये उनका, अ, कैपिटल ये रहेगा, ठीक है। और यहां पे आपका मेमोरेंडम कंप्लीट हो जाता है। अब आप लोग मुझसे कुछ लोग पूछ रहे थे sir what do you mean by subscribers, कुछ लोग बोल रहे थे sir what do you mean by subscriber, मुझे बहुत सारे बच्चों के सवाल आए sir what do you mean by subscribers. ये देखो सर जे आर डी टाटा है ना, ये सकलतवाला, मोदी, श्रॉफ, मथाई, चोकसी, लाम एंड मदन, ये जो सारे लोग हैं these are the subscribers to the memorandum. इन लोगों ने कंपनी बनाई और इन लोगों ने कंपनी बनाते वक्त कितने कितने शेयर्स लिए, कितने कितने शेयर्स लिए बेटा, नंबर ऑफ शेयर्स टेकन, देखो क्या दिख रहा है, number of shares taken by each subscriber, 1 share each.
इन्होंने क्या किया है, ये लोगों ने जेआरडी टाटा एंड ऑल, इन लोगों ने ये कंपनी बनाई और इन्होंने, आ, इन्होंने कब बनाई, dated this first day of September 1945, और इन्होंने एक एक शेयर लिए अपने कंपनी के, ठीक है। और फिर आता है आपका article of association. Article of association के बारे में मैं बाद में पढ़ाऊंगा, अभी हमारा मेमोरेंडम पे फोकस है। आर्टिकल जब पढ़ाऊंगा तो मैं आपको आर्टिकल भी बताऊंगा। क्या आपको मेमोरेंडम देख के कैसा लगा, क्या क्या आपका टेक अवे क्या था मेमोरेंडम से, वो which according to you is the most important clause of the memorandum? इन पांच में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लॉज आपको कौन सा लगा? इनमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लॉज आपको कौन सा लगा? Very good sir, object clause is the most important clause sir, because जितने भी कंपनी का हमने ऑब्जेक्ट क्लॉज देखा, वो चाहे रिलायंस का हो या किसी का भी हो, हमने देखा कि ऑब्जेक्ट क्लॉज ही सब कुछ। अब देखो सर, इसमें कितने सारे ऑब्जेक्ट के लिए रिलायंस कंपनी बनाई गई। देखो ऑब्जेक्ट चालू हो रहा है यहां से, ये यहां से उन्होंने ऑब्जेक्ट शुरू किया है, देखो यहां से, तो ये ऑब्जेक्ट देखो कितने सारे डाले उन्होंने, ये खत्म ही नहीं हो रहा ये लिस्ट। ये देखो ये ऑब्जेक्ट, ये देखो ये, ए बाबा ये देखो इतना सारा डाला है इन्होंने कि मैं स्क्रॉल करते करते थक गया। इतने सारे ऑब्जेक्ट के लिए एक ओ टू सी ए कंपनी बनी है। सो बेसिकली आपने देखा कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अगर आपके कुछ इसका रहता है मेमोरेंडम का, वो होता है उसका ऑब्जेक्ट। उसका कारण यह है कि जब आप कंपनी बना रहे हो आपको स्पेसिफिकली बताना पड़ेगा कि ये कंपनी मैं कौन से काम करने के लिए बना रहा हूं। सर ऐसा क्यों? बेटा कहीं ऐसा ना हो, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। Let us take Shivam Agarwal. Shivam Agarwal ने एक कंपनी बनाई आई स्पाइस लिमिटेड, ओके। अब ये कंपनी इन्होंने बनाई थी से फॉर एग्जांपल आइसक्रीम के लिए, आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग के लिए उन्होंने कंपनी बनाई। Now Shivam started doing shoes manufacturing business. Shivam started doing shoes manufacturing business. आप मुझे बताइए, शुड दिस बी अलाउड? मुझे बताइए क्या आई स्पाइस लिमिटेड को शूज मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करने देना चाहिए या नहीं? क्या आपको लगता है कि ये अलाउड होना चाहिए या नहीं? बेटा application money is decided by government, stamp duty is based on your capital, authorised capital, ठीक है।
Yes, it is not allowed. It is not allowed. Why? Because आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज के बाहर है सर। आपके ऑब्जेक्ट क्लॉज में लिखा है you are an ice cream manufacturer और आप कर रहे हो shoes manufacturing which is beyond your object and hence should not be allowed. ऐसा ना हो कि लोग लोगों से पैसा जमा करें आइसक्रीम बनाने के नाम से और एक्चुअल शूज बना के मार्केट में बेचे, और ये चीटिंग ना हो, इसीलिए सबसे ज्यादा एक स्मार्ट काम कंपनीज एक्ट ने कर दिया। वो क्या है? कंपनीज एक्ट ने एक स्मार्ट काम कर दिया। क्या? उन्होंने Memorandum of Association को पब्लिक डॉक्यूमेंट बना दिया। उन्होंने Memorandum of Association को पब्लिक डॉक्यूमेंट बना दिया, यानी कि anyone and everyone dealing with the company will get a free access to this memorandum. आज आप जो कंपनी का चाहो मैं उस कंपनी का आपको मेमोरेंडम बता सकता हूं, because it is a public document, यानी कि anyone and everyone in the world should be allowed to check out your memorandum of association. क्या आपको समझ में आ रहा है? नहीं बेटा, आप क्लास 11 से भी स्टार्ट कर सकते हो। समझ में आया? ठीक है, अब चलते हैं next. It contains the object for which the company is formed and therefore identifies the possible scope of its operation beyond which it cannot go. It enables shareholders, creditors and all those who deal with the company to know what its powers are and what activities it can engage in. Next, a memorandum is a public document under section 399 of the Companies Act 13. Consequently, every person entering into a contract with the company is presumed to have a knowledge of the conditions contained therein. And last, the shareholder must know the purpose for which his money can be used by the company and what risk he is taking. अब मुझे बताओ, से फॉर एग्जांपल आई स्पाइस लिमिटेड में पृथ्वी ने कुछ पैसा डाला है, पृथ्वी ने पैसा डाला, पृथ्वी ने यह सोच के पैसा डाला कि आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है, अच्छा आगे जाएगा, और उसको बाद में पता चला कि कंपनी शूज मैन्युफैक्चरिंग कर रही। पृथ्वी का दिल नहीं टूटेगा क्या? बोलो, क्या पृथ्वी का दिल टूटेगा या नहीं टूटेगा? अरे जिस प्रकार मेरा कल दिल टूटा, जिस प्रकार मेरा कल दिल टूटा कि 70 से ऊपर बच्चे रेगुलर बेसिस पे क्लास देख रहे हैं, रेगुलर बेसिस पे क्लास देख रहे हैं, लेकिन केवल 22 बच्चों के पास वक्त था टीचर्स डे पे मुझे विश करने का। केवल ब-, नहीं, फेस टू फेस बोल रहा हूं, I know मुझे लाखों मैसेजेस आए और मैं I made it a point to reply to each and every one of you, लेकिन 22 बच्चे मेरे को जूम कॉल पे दिखे, 22 25 30 कुछ होंगे। पृथ्वी का भी नाम लिया था मैंने, कहा अरे पृथ्वी नहीं है क्या, बट क्या मुझे दुख हुआ। उसी तरह पृथ्वी को भी इधर दुख होगा कि भाई मैंने शिवम को पैसे दिए थे आई स्पाइस लिमिटेड में आइसक्रीम बनाने के लिए और ये कर क्या रहा है शूज मैन्युफैक्चरिंग। ये ना हो, इसीलिए हमने मेमोरेंडम बनाया और उसमें ऑब्जेक्ट क्लॉज के ऊपर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन डाले और हमने कहा कि भाई अगर आप कंपनी बना रहे हो, don't deviate from the object clause.
Don't deviate from your object clause. Why? If you deviate, there will be a punishment, because people are believing in your object and hence they are bringing in money for your company. अब आप लोगों से पैसा इकट्ठा करके कुछ तीसरा ही काम चालू करोगे तो ये लोगों के साथ चीटिंग होगी, हम ये अलाउ नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है? So now a company can not depart from the provisions contained in the memorandum, however imperative may be the necessity for the departure. Company अपने ऑब्जेक्ट से भटक नहीं सकती। It cannot enter into contract or engage in any trade or business which is beyond the power conferred upon it by the memorandum, and if it does so, it would be ultra vires the company and void. Let us take an example. Shivam ने एक कंपनी ओपन किया, ठीक है, शिवम अकेला तो नहीं कर सकता, तो वन पर्सन कंपनी हो जाएगी, तो एक काम करते हैं, शिवम के साथ कुशल को रख देते हैं, कुशल के साथ वंदना को रख देते हैं। अब इन तीन लोगों ने एक कंपनी ओपन किया। अब ये तीन कम, लोगों ने जो कंपनी ओपन किया, इन कम, इसका काम था से फॉर एग्जांपल लॉन्ड्री बिजनेस, ठीक है। अब इन्होंने दो ट्रांजैक्शंस किए, ठीक है, एक इन्होंने लॉन्ड्री मशीन परचेस की, वो मशीन थी पूरी की पूरी एक करोड़ रुपए की, और दूसरा इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक आइसक्रीम मशीन परचेस की, ठीक है, ice cream manufacturing machine purchase की, ये थी बीस लाख की, ठीक है, ट्वेंटी लैक्स। मुझे बताइए कौन सा कॉन्ट्रैक्ट अलाउ करेंगे आप और कौन से कॉन्ट्रैक्ट को आप अल्ट्रा वायर्स द कंपनी कहेंगे? अच्छा अंशु आप भी थे, समझ लो आप भी थे इसमें, है ना सर। ये वाला लॉन्ड्री मशीन हम अलाउ कर देंगे। अरे मजाक कर रहा था बेटा, पढ़ाई पे ध्यान दे दो, ऐसे तुम लोग दिल पे ले लिए, अगली बार आ जाना, इतना कोई बुरी बात नहीं है, मैं तो ऐसे ही बोल रहा था, है ना, अगली बार सब आ जाना। तो ये अलाउ है, ये लॉन्ड्री मशीन परचेस करना अलाउ है, लेकिन ये आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग मशीन जो आप खरीदने की कोशिश कर रहे हो, इसको मैं अल्ट्रा वायर्स बोलूंगा। अल्ट्रा वायर्स का मतलब होता है beyond the power, ultra vires का मतलब होता है beyond the power of the company. So यहां पर मैं कहूंगा कि भाई साहब ये जो काम आप कर रहे हो beyond the power of the company and hence it will be void. So इस ट्रांजैक्शन को आप वॉइड कह देंगे because members ने आइसक्रीम मशीन खरीदने के लिए पैसा नहीं दिया था शिवम, कुशल, वंदना, अंशु को, इन्होंने पैसा दिया था लॉन्ड्री मशीन खरीदने या लॉन्ड्री का बिजनेस करने। आप ये ice cream manufacturing, shoes manufacturing, railway का कोई और अगर आप काम के लिए पैसा खर्च कर रहे हो तो ये मेंबर्स के साथ चीटिंग है।
ये आपके मेंबर्स के साथ चीटिंग है, उनके बताए हुए डायरेक्शन से आप भटक रहे हो और ये हम लॉ अलाउ नहीं करेंगे, hence it will be void. Ultra vires का मतलब होता है beyond the power of the company. मैं लिख रहा हूं, आप लोग भी लिखिए। अल्ट्रा वायर्स का मतलब होता है beyond the power of the company. क्या होता है बेटा? Beyond the power, beyond the power, ठीक है। तो अल्ट्रा वायर्स का मतलब होता है बियॉन्ड द पावर। कंपनी मत लिखिए क्योंकि मैं आगे आपको एक दो और कंसेप्ट पढ़ाने वाला हूं with respect to ultra vires. तो अभी आप सिर्फ इतना लिखिए बियॉन्ड द पावर। अगर you if you are doing anything which is ultra vires, इसका मतलब अपने, अपने पावर से अधिक जाकर कुछ कर रहे हो, पावर के बाहर कुछ कर रहे हो, जो हम अलाउ नहीं करेंगे। अब होता क्या है सर, अब कंपनीज को अगर मेमोरेंडम बनाना है तो उनको बोला गया कि आप ये कुछ पांच चीजें आप अपने मेमोरेंडम में डाल दो, ठीक है। तो कुछ कंपनीज ने पांच चीजें डाली, कुछ ने छह डाली, कुछ ने दस डाली, ठीक है। पांच तो मिनिमम है ना कि ये पांच चीजें आपकी मिनिमम होनी चाहिए मेमोरेंडम में। कुछ लोगों ने पहले नेम क्लॉज डाला, फिर कैपिटल क्लॉज डाला, फिर लाइबिलिटी डाला, फिर एड्रेस क्लॉज डाला, फिर ऑब्जेक्ट क्लॉज डाला, ठीक है। कुछ लोगों ने पहले ऑब्जेक्ट डाला, फिर नेम डाला, फिर लाइबिलिटी डाला, फिर एसोसिएशन डाला। ऐसे समझ रहे हो क्या हो रहा है? कुछ लोगों ने पहले लाइबिलिटी डाल दिया, फिर कैपिटल डाल दिया, फिर आपका नेम डाला, फिर एड्रेस डाला, फिर ऑब्जेक्ट डाला। यानी बेसिकली क्या हो रहा है, बेसिकली क्या हो रहा है, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से ये बना रहे थे। तो जो एक रीडर है ना, अगर मैं से फॉर एग्जांपल मैंने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड और मैंने अभी आपको टाटा मोटर्स दिखाया, राइट। अब मैं और अगर कोई कंपनी का सर्च भी कर लेता हूं, है ना, मैं आपको एक स्टैंडर्डाइज, मुझे पता है आप लोगों को पता है ये सारी चीजें, बट मैं एक लेट्स, लेट्स डू इट, है ना। से फॉर एग्जाम्पल, अ, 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 किसका बताओ, किसका, कुछ भी, सिप्ला का कोई बच्चा बोल रहा था एम ओ ए, ठीक है। तो ये है memorandum of association of Cipla limited, ठीक है। अब ये सिप्ला लिमिटेड का ये देखो, मैंने ये सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन है, certificate of commencement of business, ये उनका मेमोरेंडम है। अब देखो इसमें सबसे पहले क्या आ रहा है, नेम क्लॉज, देखो, फिर क्या आ रहा है, रजिस्टर्ड ऑफिस, फिर क्या आ रहा है, ऑब्जेक्ट, बराबर। ऑब्जेक्ट खत्म होते ही ऑब्जेक्ट बड़ा रहेगा, ऑफकोर्स ऑब्जेक्ट में पूरा गांव भर की चीजें ऑब्जेक्ट में आ जाती है, बिकॉज जितना भी आपको काम करना है ना सब ऑब्जेक्ट में डालना पड़ता है। फिर आता है लाइबिलिटी और फिर आता है शेयर कैपिटल। अब मैंने आपको तीन मेमोरेंडम बताए और तीनों के अंदर मैंने आपको तीन मेमोरेंडम बताए और आपको मैं चैलेंज देता हूं, आप सौ Memorandum of Association देख लो, आपको सबके अंदर एक चीज कॉमन मिलेगी, name, address, object, liability, capital. क्या मिलेगा आपको common? Name, address, object, liability, capital. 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 क्या क्या मिलेगा बेटा, एक बार सब लोग बोल के बताओ क्या क्या मिलेगा।
क्या बात करें, एमवी सर आए क्या? अरे यार, अरे MV sir I am so sorry यार, अभी मेरे को अभी किसने तो बोला और मैंने देखा। अरे एमवी सर किधर है, है क्या आप इधर? भाई धन्यवाद हमारे यार, एमवी सर आ रहे हैं यार, मेरे को चिल्लाने का ना वीडियो ऐसे आग लगा देने का क्लास में तो मेरा ध्यान जाए। एमवी सर क्या आप हो? आई एम सो सॉरी, मेरा ध्यान नहीं था आप कब आकर चले गए। तो thank you very much for joining, बड़ा मजा आ गया। तो मैं आज पढ़ा रहा था नेम, क्या है, क्या पढ़ाएगा, क्या आएगा आपको, नेम, एड्रेस, ऑब्जेक्ट, लाइबिलिटी और कैपिटल। ये याद करना है आपको और याद हो भी गया आपको। और यही है फॉलो होगा, यही फॉलो होगा थ्रू आउट, यही फॉलो होगा थ्रू आउट में, यही फॉलो होगा। सर लेकिन किसने, क्यों, ऐसे ही कैसे? तो ये स्टैंडर्डाइजेशन कैसे आया? ये स्टैंडर्डाइजेशन कैसे आया? ये स्टैंडर्डाइजेशन आया बिकॉज कंपनीज एक्ट ने ये स्टैंडर्डाइजेशन ला लिया। ये स्टैंडर्डाइजेशन अपने आप नहीं आया बेटा, कंपनीज एक्ट ने लाया। कैसे लाया? कंपनीज एक्ट ने आपको मॉडल एमओए और एओए दिया। ध्यान से देखना, अब मैं आपको जो बोलने वाला हूं आपकी नजरें हटी दुर्घटना घटी। कंपनीज एक्ट ने आपको मॉडल एमओए और एओए दिया। मॉडल का मतलब होता है भाई एज इट इज उसको उठाओ, कॉपी पेस्ट कर लो, अपने डिटेल डालो और चले जाओ। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको, होता है ना आप कहीं जाते हो तो आपको ब्लैंक फॉर्म मिलता है, उस पर लिखा होता है नाम और आप आगे लिखते हो Adarsh Joshi, फिर लिखा रहता है एज, फिर आप लिखते हो थर्टी, फिर आपका लिखा है एड्रेस, फिर आप लिखते हो अपना एड्रेस, फिर आता है मोबाइल नंबर, आप लिखते हो मोबाइल नंबर। उन्होंने एक ब्लैंक फॉर्म्स दे दिया आपको और कहा जो फॉर्म आपके लिए अप्लीकेबल है वो फॉर्म उठाओ, उस पर अपने डिटेल्स भरो और बन जाओ, कॉन्ग्रेचुलेशंस आपका मेमोरेंडम बन गया। इससे एक चीज पॉसिबल हो गई। क्या पॉसिबल हो गया? सारे के सारे मेमोरेंडम्स के अंदर स्टैंडर्डाइजेशन आ गया। क्या आप देखना चाहते हो forms? Do you want to see the articles? Guys make some noise. क्या आप लोग ये आर्टिकल देखना चाहते हो या नहीं? हाँ या ना? मैं अगर नहीं देखना है मैं नहीं दिखाऊंगा, जेन्युइनली देखना है तो बोलो मैं दिखाता हूं, नहीं देखने का बोल दो नहीं देखना है सर आगे बढ़ो मैं चला जाऊंगा। जल्दी बोलो, do you want to see the articles, do you want to see the forms और नॉट? यस और no? Do you want to see the forms और नॉट? यस और नो? दोस्तों ये रहे आपके सामने forms of memorandum and article. मैं आपको बता दूं Memorandum of Association के लिए आपके पास है form number A, B, C, D और ई, और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के लिए आपके पास है एफ, जी, एच, आई और जे। मैं आपको एक सैंपल दिखा रहा हूं, ये है मेमोरेंडम इन आर्टिकल नंबर 1। ये ब्लैंक फॉर्म आपको दे देंगे, देख रहे हो वो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, टेबल ए मेमोरेंडम। अब आप लोग अपना फॉर्म भरो, the name of the company is blank, आप लिखो अपना नाम, लिखो अपना नाम, लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड है, लिखो। Registered of the company is in the state of blank, object of the company, बोल रहे अपना ऑब्जेक्ट आप मुझको यहां पे बताओ। फिर मुझे बताओ कि आपकी कंपनी के अंदर लाइबिलिटी क्या है। देखो fourth point, what is the liability, फिर बताओ लाइबिलिटी के बाद आपका शेयर कितना है, और बताओ कि इन ये शेयर कितने कितने लोगों ने लिए, कितने कितने शेयर्स लिए, और उनका सिग्नेचर ले लो। और जैसे सिग्नेचर दे देंगे, they will become subscribers to the memorandum, they will become subscribers to the memorandum. दिख रहा है? और यहां पे नीचे साइन करो, एग्री करो, अपना नाम लिखो, साइन करो और अपना काम हो गया। तो सर फिर एक ही फॉर्म देना चाहिए ना सर, ये पांच फॉर्म क्यों दिए? ये सवाल है और ये जेन्युइनली सवाल है। सर अगर आप बोल रहे हो कि उन्होंने एक, एक टेम्पलेट आपको दे दिया, आप यही कहना चाह रहे हो ना कि गवर्नमेंट ने आपको टेम्पलेट दे दिया, ये रहा आप टेम्पलेट, इसमें अपना नाम भरो और अपना मेमोरेंडम बना लो, तो एक टेम्पलेट देते ना सर, ये पांच पांच टेम्पलेट क्यों दिए? Because all of this templates are for different types of companies, because all of the templates are for different types of companies. Model, MOA and AOA. सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये क्या है। ये है फॉर्म नंबर, ये है कंपनी, ठीक है, अब ध्यान से देखना। Form number 1, form number A is a, a model memorandum for a company limited by shares. ये आप लिख रहे हो मेरे साथ, लिमिटेड बाय शेयर्स। और आपको दिख रहा है यहां पे, देखो क्या दिख रहा है यहां पे, table A, memorandum of association of company limited by share. अब जैसे ही मैं दूसरे में जाऊंगा, ये, ये सारी वेबसाइट कौन सी है, अगर आप नए हो इस क्लास में तो आपको बता दूं, this is e books dot M C A dot G O V dot in. आप M C A dot G O V dot in पे जाकर ये सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हो। मैंने अपने क्लास में कई बार बच्चों को सिखाया है। ये देखो बेटा, काय के लिए table B, memorandum of association of a company limited by guarantee not having share capital. तो this is company limited by guarantee not having share capital, not having share capital.
फिर आएगा कंपनी लिमिटेड, मेरे साथ लिख रहे हो आप, by guarantee having share capital, having share capital. फिर आता है unlimited company not having share capital. फिर आता है unlimited company having share capital. लिखा आप लोगों ने? सर ये हमारी बुक्स में भी है क्या? यस, ये देखो, memorandum of company limited by share, company limited by guarantee not having share capital, company limited by guarantee having share capital, unlimited company not having share capital, unlimited company having share capital. फिर आइए नीचे, सर ये फिर ये तो मेमोरेंडम हो गया, फिर ये एफ जी एच आई जे क्या है बेटा? ये आर्टिकल के हैं, ये आर्टिकल्स है। तो this is articles of a company limited by shares. फिर एक कंपनी, ये लिख लो आपके बुक्स में नहीं है, limited by guarantee having share capital, having share capital. फिर आता है कंपनी, लिख रहे हो ना मेरे साथ, ये आपके बुक्स में नहीं है, बाद में बोलना मत, limited by guarantee not having share capital. फिर एक कंपनी, अरे अनलिमिटेड होना चाहिए यहाँ पे, unlimited company having share capital, and last but not the least unlimited company, लिख रहे कि नहीं, not having share capital. These are all the forms given to each and every one of.
अब समझे ये मॉडल फॉर्म्स क्या है। ये जो मॉडल फॉर्म्स आपको नजर आ रहे हैं बेटा, ये मॉडल फॉर्म्स क्या है? ये मॉडल फॉर्म्स आपको companies act ने दे रखे हैं और कहा है कि भाई लोग फॉलो करो, आप लोग फॉलो करो। इसको भी थोड़ा यहीं से लिखना, मैंने ये यहाँ पे लिख दिया है, है ना। तो ये जो है ना कंपनी लिमिटेड बाय शेयर, थोड़ा सा इधर सरक गया वो, <clears throat> यहाँ से आप लिख सकते हो। और यहाँ पे company limited by guarantee not having share capital लिखा सबने। ये सारे फॉर्म्स आपको दे रखे हैं। अब आपको डिसाइड करना है आप कौन से टाइप की कंपनी बनाना चाहते हो। आप कंपनी, आप एक और बात याद रखना, एमओए में नॉट हैविंग पहले आता है, हैविंग बाद में आता है। एओए में हैविंग पहले आता है, नॉट हैविंग बाद में आता है। इधर देखो, मैं आपको डिफरेंस बता रहा हूं, यहां ध्यान से देखो। एमओए में कंपनी, देखो सबसे पहले तो कंपनी बाय शेयर आता है, फिर गारंटी आती है, फिर अनलिमिटेड आती है। Company limited by share, limited by guarantee, unlimited. Memorandum में नॉट हैविंग पहले आता है और आर्टिकल में हैविंग पहले आता है। फॉर एग्जाम्पल पहले आएगा कंपनी लिमिटेड बाय शेयर, फिर बी में आएगा company limited by guarantee not having, क्योंकि ये मेमोरेंडम है तो नॉट हैविंग पहले आएगा, ठीक है, फिर हैविंग आएगा, फिर नॉट हैविंग आएगा, फिर हैविंग आएगा। लेकिन आर्टिकल में अपोजिट हो जाता है। आर्टिकल में भी शेयर आते, फिर गारंटी आता, फिर अनलिमिटेड आता। शेयर तो एज इट इज है, जब गारंटी आएगा ना, पहले हैविंग आएगा, फिर नॉट हैविंग आएगा, फिर हैविंग आएगा और फिर नॉट हैविंग आएगा। ये एक मैं ट्रिक दे रहा हूं आपको याद रखने के लिए, ये आपको मैं ट्रिक दे रहा हूं याद रखने के लिए, ठीक है। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, अगर आप एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है तो मेमोरेंडम और आर्टिकल के लिए कौन सा टेबल यूज करोगे? अगर आप एक कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है तो मेमोरेंडम और आर्टिकल के लिए आप कौन सा टेबल यूज करोगे? Which table will you use if you are a company limited by, uh, limited by shares? Sir अगर मैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर हूं तो I will use table A and table F. अगर मैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर हूं, अगर मैं कंपनी लिमिटेड बाय शेयर हूं तो I will use table A plus table F. Table A में मेरा मेमोरेंडम हो जाएगा और टेबल एफ में मेरा आर्टिकल हो जाएगा। अगर मैं un-, unlimited company not having share capital हूं, अगर मैं unlimited company not having share capital हूं तो मैं मेमोरेंडम के लिए यूज करूंगा डी और आर्टिकल्स के लिए क्या यूज करूंगा? Unlimited company not having share capital, तो जे।
डीजे ब्रावो, डीजे सर है ना अपने, तो DJ sir is unlimited company not having any share capital. <laughs> DJ sir is unlimited company not having share capital, बहुत डेंजर है अपने डीजे सर। समझ में आ गया? अब आप अगर आप अनलिमिटेड, अगर आप company limited by guarantee having share capital हो, company limited by guarantee having share capital, तो company limited by guarantee having share capital, तो आप मेमोरेंडम करोगे सी में और ये करोगे जी में, आर्टिकल रहेगा जी में, तो C plus G will be your answer. समझ में आया? अब आपको ये मेमोरेंडम और आर्टिकल्स के टेबल समझ में आ गया और टेबल कैसे यूज होता है समझ में आ गए। तो आपको इस प्रकार के ब्लैंक टेबल बने हैं, आप इस ब्लैंक टेबल को अपने कंपनी के मेमोरेंडम में कन्वर्ट आप खुद से कर सकते हो। ठीक है, डन, ठीक है, करेक्ट। क्या बोलते बिड़ू लोग? चलो अब एक काम करते हैं, मैं कल आप लोगों को ये कंटेंट ऑफ मेमोरेंडम पढ़ाऊंगा, आ, फिर परसों से हम डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रावायर स्टार्ट करेंगे। मैं आपको मेमोरेंडम के कंटेंट कल पढ़ाऊंगा कि कंटेंट मतलब मेमोरेंडम में क्या-क्या पांच कौन सी चीजें आती है। तो आज के लिए बस बेटा इतना ही मुझे पढ़ाना था। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं एक बार आप जरा ध्यान दो, व्हाट इज मेमोरेंडम। तो memorandum is a charter, is a charter, a constitution of the company. इसके अंदर पांच पांच क्लॉज होते हैं, name, address, object, liability, capital. कौन से पांच होते हैं? Name, address, object, liability, capital. कल मैं आपको एक एक क्लॉज डिटेल में पढ़ाऊंगा कि नेम क्लॉज में क्या आएगा, एड्रेस क्लॉज में क्या आएगा, ऑब्जेक्ट क्लॉज में क्या आएगा और लाइबिलिटी क्लॉज में क्या आने वाला है। तो कल के लिए थोड़ा प्रिपेयर्ड रहना कि कल जो है क्लास थोड़ा सा एक्सटेंड हो सकता है। आज ही मैं आपको बता दूं, एक बार रीडिंग करके आओगे तो बेटर होगा। ठीक है, क्या दिखाना है? ये दिखाना है, ले लो। Thank you, thank you Shivam. Siya Maheshwari, I think you have not seen my OPC. Yes, a person can be a member of one and nominee of another. Siya Maheshwari, I have a question for you. आप एक कंपनी के, आप एक ओपीसी के मेंबर हो और दूसरे ओपीसी के आप नॉमिनी हो। जिस ओपीसी में आप नॉमिनी हो, अगर उसके मेंबर की डेथ हो जाती है तो उस ओपीसी के आप मेंबर बन जाते हो। तो इस मोमेंट पे आप दो ओपीसी के मेंबर बन गए, अब आप क्या करोगे? अगर आपको इसका जवाब नहीं पता है तो बेटा आज आपको एक सही टीचर मिला है जो आपको चीजें पढ़ा रहा है। प्लीज जाकर वन पर्सन कंपनी के वीडियोस देखो। अगर आपको नहीं पता वन पर्सन कंपनी के वीडियो कहाँ है, कुशल का ट्रैकर, कुशल का ट्रैकर आप उससे ले सकते हो। कुशल ने एक एक चीज विथ बोलते ना कि विथ कंटेंट उसने एक ट्रैकर बनाया रखी, मैंने कौन से क्लास में क्या पढ़ा है। classes of companies में वन पर्सन कंपनी देखे बिना मत जाओ, उसमें अमेंडमेंट भी है, वो पढ़ने के लिए खतरनाक कंसेप्ट है, ठीक है। अगर आपको टीचर मिलता है तो उसको खतरनाक तरह से फॉलो करो और सारा नॉलेज ले लो बेटा, ठीक है। सर ओपीसी का अमेंडमेंट एंड केस लॉ को देखो सर प्लीज, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है। शेख सुलेमान मैंने बहुत डिटेल में आपको पढ़ा दिया है, अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप एक बार रिविजिट करिए, मैंने आपको अमेंडमेंट भी पढ़ा दिया है, ठीक है सर। बेटा ये जो मैंने मैंने आपको कब बोला कि ये प्राइवेट को होता है और पब्लिक को नहीं? एवरी कंपनी, मैंने आपको एक बात बताओ, अब मेरे को ना यार आंचल पूछ रही है सर प्राइवेट कंपनी का नहीं होता क्या? आंचल ने पूछा प्राइवेट कंपनी का नहीं होता क्या? आंचल जब मैंने आपको कंपनी इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस पढ़ाया, मैंने आपको सबसे पहला स्टेप क्या बोला था? कोई भी कंपनी बनाने के पहले क्या करना पड़ता है? मेमोरेंडम और आर्टिकल बनाना पड़ता है। क्या मैंने आपको एक बार भी पढ़ाते वक्त ऐसा पढ़ाया कि ये सिर्फ पब्लिक कंपनी के लिए एप्लीकेबल है या सिर्फ वन पर्सन कंपनी के एप्लीकेबल है? नहीं। अरे दुनिया की कोई भी कंपनी बन रही है ना तो उसको वही फॉलो करना है। पहला स्टेप है आपका मेमोरेंडम और आर्टिकल। तो हर कंपनी को मेमोरेंडम और आर्टिकल लगता है, वो चाहे प्राइवेट हो, पब्लिक हो, स्मॉल हो, डॉर्मेंट हो, पीएफआई हो, निधि कंपनी हो, कोई भी तरह की कंपनी हो, वन पर्सन हो, स्मॉल हो, कुछ भी हो, आप कौन से तरह की कंपनी हो उससे मुझे कोई लेना देना नहीं। अगर आप कंपनी हो तो आपके पास अपना खुद का मेमोरेंडम और आर्टिकल होना चाहिए। अब आप बोलोगे सर मुझे कौन सा टेबल एप्लीकेबल है, तो अब मैं आपको पूछूंगा आप कौन से टाइप की कंपनी हो, whether you are a company limited by share, whether you are a company limited by guarantee और you are an unlimited company. आप बोलोगे sir company limited by share, तो मैं बोलूंगा टेबल ए और टेबल एफ उठाओ और अपना मेमोरेंडम और आर्टिकल बनाओ और कंपनी रजिस्टर करो। Without a memorandum and article no one in this world can incorporate a company. Please इस बात का ख्याल रखिए। आज की क्लास में बस इतना ही। अब मोनिश सर आ रहे होंगे लाइव जल्दी से। आ, यार मैं एक तो मिस कर गया यार, मोनिश सर आकर गए, मेरे को इतना दुख हो रहा है। आ, तो बेटा उनकी क्लास है नेक्स्ट, उनको आपको 10-5 मिनट में उनकी क्लास चालू होगी, उनको आपको ज्वाइन करना है। Don't forget to buy plus, आपको live classes, weekly test, structure course, unlimited access मिलेगा, plus personalised guidance, study planner, material, expert guidance और टेस्ट एनालिस्ट के लिए आप आइकॉनिक भी सब्सक्राइब कर सकते हो। Don't forget to download the free Unacademy learning app, और जैसे ही डाउनलोड करेंगे आपको प्लस सिलेक्ट करना है, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ, सारे ऑप्शंस में C Adarsh will give you maximum possible discount. Please support me by using C Adarsh referral code and also Iconic में 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ के ऑप्शंस अवेलेबल है। यहां पर भी C Adarsh will give you maximum possible discount. Please download the app and go for iconic subscription, जिसमें आपको इंटर प्लस फाउंडेशन दोनों मिलेंगे। कॉम्बैट्स भी हम कैरी फॉरवर्ड करते हैं, वो भी आप चेक कर सकते हो। 12 मंथ के सब्सक्रिप्शन के साथ 2 मंथ्स और 24 मंथ के सब्सक्रिप्शन के साथ 3 मंथ्स फ्री है। प्लीज जाकर चेकआउट करो। Don't forget to follow me and don't forget to like, comment, share and subscribe. दोस्त लाइक की कमी हुई तो आग की कमी होती है, तो लाइक देते रहो और आग।